हे गाइज, एक गुड न्यूज़ है, RPF Constable और RPF Sub Inspector के लिए डेट एक्सटेंड हो चुकी है। किन बच्चों के लिए डेट एक्सटेंड हुई है ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो देख पा रहे होंगे आप, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है रेलवे बोर्ड की तरफ से, ठीक है, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। तो देख लेते हैं क्या कहा गया इस नोटिस के अंदर। Importance notice, attention to the application submitted candidate of, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर दे रखा है सब इंस्पेक्टर और एग्जीक्यूटिव कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव, ठीक है। जिन बच्चों की फी पेमेंट अभी तक पेंडिंग है उन बच्चों के लिए गुड न्यूज है, ठीक है। जिन बच्चों ने अपना फॉर्म सबमिट कर दिया है, ठीक है, कब तक कर दिया है वो इसमें बताया जाएगा, तो आप अपनी फी भी पे कर सकते हैं, उसके लिए डेट एक्सटेंड हो चुकी है। करेक्शन की डेट भी एक्सटेंड हुई है और साथ में आपकी जो फी पेमेंट है लास्ट सबमिशन के बाद वो भी एक्सटेंड हुई है। देख लेते हैं कब से कब तक है। In view of many queries complaint arising on closing date for fee payment, मतलब बहुत सारी क्यूरीज थी, कंप्लेंट थी, जो लास्ट डेट थी, क्लोजिंग डेट थी एडवर्टाइजमेंट की, उस दिन के लिए काफ़ी क्यूरीज थी बच्चों की। तो एडवर्टाइजमेंट नंबर दिए गए हैं, दोनों एडवर्टाइजमेंट नंबर हैं, सब इंस्पेक्टर और साथ में कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव, ठीक है। Decided to provide an opportunity for payment of application fee to those candidate who have submitted their online application before closing date, मतलब जिन बच्चों ने अपना फॉर्म सबमिट कर दिया है क्लोजिंग डेट से पहले, ठीक है, तो उन बच्चों को ये अपॉर्चुनिटी दी गई है, ठीक है। वो कब से कब तक है अपॉर्चुनिटी देख लेते हैं। देखिए चौदह तारीख इसकी क्लोजिंग डेट थी, मतलब तेईस बजकर उनसठ मिनट, मतलब रात बारह बजे तक आप अपना फॉर्म सबमिट कर पाए हैं, ठीक है। देखा जाए तो जैसे फी पेमेंट जो भी बच्चे कर रहे थे उनकी फी पेमेंट जैसे वो करते हैं, मान लो कुछ एरर आ जाता है तो वो पंद्रह मिनट के बाद दोबारा पेमेंट कर सकता है। जिसका मान लो ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे या ग्यारह बज के चालीस मिनट पे भी कोई एरर आया है ना जिस बच्चे का पेमेंट करते हुए, तो उसकी फी जो है वो वेरीफाई करने के लिए उसको पंद्रह मिनट का इंतजार करना पड़ता है, चाहे वो फी फेल्ड हो, चाहे उसके पैसे भी ना ना कटे हों। तो इस वजह से क्या किया है, जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है उसने डेट को ओनली फी पेमेंट के लिए एक्सटेंड किया है, ठीक है। तो देखिए, the fee payment window for such candidate will be available from अठारह पाँच दो हज़ार चौबीस, मतलब अठारह मई से लेकर बीस मई तक अवेलेबल रहेगा। वही रात रात का टाइम दिया गया है बारह बजे तक, ठीक है। एक मिनट पहले तक आप अपनी फी पे कर लीजिए। मैं इतना लेट तक नहीं कहूंगा, आप अपना जो काम है आधे घंटे पहले तक कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपकी फी पे नहीं होगी, क्योंकि वही एरर आ जाता है और एरर के दौरान आपकी फी पे नहीं होती। पंद्रह मिनट आपको इंतजार करना पड़ता है, उसके बाद फिर वो क्लोज हो जाता है, ठीक है। तो देखिए, those candidate who have submitted their third point में Those candidate who have submitted their online application before closing date that is 14 मई ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक and unable to pay the fee can now fee pay fee by clicking clicking on pay now. तो उनके पास पे नाउ का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो वहाँ से आप अपना जो फी है वो पे कर पाएंगे, ठीक है। अगर फिर भी कोई क्यूरी है आपकी तो वो क्यूरी के लिए आप इनके ऊपर कॉल कर सकते हैं या आप आर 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 बी को अपनी मेल कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चों के पास इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। और अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.